dj sir coaching classes पर मैं आपका स्वागत करता हूं। जैसे कि हमारी बायो की जो क्लासेस चल रही है तो हम आगे बढ़ाते हैं और हमारी टॉपिक चल रहा था कोशिका का ये सेकंड भाग लेके मैं आपके बीच में आया हूँ। तो अपना टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। तो हमने कोशिका है, कोशिका के अंदर हमने क्या क्या पढ़ लिया था के बारे में हम बात करते हैं। तो हम देखते हैं, यहाँ पर हम देखते हैं कोशिका के अंग के बारे में हम बात कर रहे थे। कोशिका के अंग, कोशिका के अंग, कोशिका के अंग। तो कोशिका के कौन कौन से अंग होते हैं? तो हमने पहले बात की थी, पहला जो अंग है वो है माइट्रो माइटोकॉन्ड्रिया। दूसरा जो अंग है वो है, है सेंट्रोसोम, सेंट्रोसोम। तीसरा जो अंग है दोस्तों वो है आपका लाइसोसोम। वो कौन सा है दोस्त? वो है आपका लाइसोसोम। और जो चौथा जो अंग है दोस्तों वो है आपका गोल्जी काया, गोल्जी काया। अगला जो पांचवा जो पॉइंट है दोस्तों वो होगा आपका अंतः, अंतः प्राद्रव्य जालिका। अगला जो है छठे नंबर का वो है राइबोसोम। कौन सा है? वो है राइबोसोम। अगला जो सातवां है वो है आपका रसधानी। कौन सा है दोस्तों? रसधानी। अगला जो टॉपिक है, अगला जो अंग है वो है आपका केंद्रक। कौन सा है? वह है आपका केंद्रक। और जो नवा टॉपिक है और नवा जो अंग है वो है आपकी केंद्रिका। तो इनके बारे में हम डिटेल से पढ़ रहे थे। हमारी जो फर्स्ट क्लास थी उसमें हमने कुछ जो कोशिका के अंग थे वो हमने कवर किए थे। आज हम इन अंग जो बाकी के जो बचे हुए अंग है उनको हम आज कवर करेंगे। वीडियो को पूरा आपको देखना है, अच्छे से आपको देखना है और स्टेप बाय स्टेप आपको नोट्स बनाते चलना है जो आपके लिए क्या इम्पोर्टेंट होंगे। चलते हैं तो हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो हमने चलते हैं।
यहाँ से हम लेते हैं और हम बात करते हैं तो हमारा जो पे अब लिखेंगे तो हम यहाँ पर हम किसकी बात करते हैं, केंद्रक की। की बात करते हैं केंद्रक की बात करते हैं केंद्रक की। कोशिका का क्या है, केंद्रक है, ठीक है। तो जो कोशिका का केंद्रक है वो कोशिका के अंदर ऐसा रहता है। सबसे बाहरी जो परत है इसे हम बोलेंगे ये हमारा क्या है, ये हमारा हमारी केंद्रक झिल्ली। ये क्या है, ये केंद्रक झिल्ली। इसके अंदर इसके अंदर एक तरल पदार्थ भरा होता है। इस तरल पदार्थ को बोला जाता है, तो ये होता है, को बोला जाता है केंद्रक द्रव। क्या बोला जाता है दोस्तों, केंद्रक द्रव बोला जाता है। और केंद्रक के अंदर ही, केंद्रक के अंदर ही क्या रहती है, तो केंद्रक के अंदर ही केंद्रिका रहती है। क्या रहती है साथियों, केंद्रिका रहती है। तो कोशिका के अंदर केंद्रक ऐसा दिखाई देता है, ठीक है। ये हमारी जो सबसे बाहरी है ये हमारी कोशिका है, और कोशिका के अंदर ये क्या है, ये केंद्रक झिल्ली है दोस्त। और केंद्रक के अंदर क्या पाया जाता है, केंद्रक द्रव पाया जाता है। और केंद्रक के अंदर ही क्या पाई जाती है, आपकी केंद्रिका पाई जाती है, ठीक है। इसके बारे में बात करते हैं तो हम इसके उपनाम की बात करते हैं। हम इसके उपनाम की क्या करते हैं, बात करते हैं, ठीक है। तो पहला जो इसका जो उपनाम है वो है दोस्तों, ये कोशिका का, कोशिका का, कोशिका का प्रबंधक भी कहते हैं। क्या बोला जाता है, कोशिका का प्रबंधक। सेकंड इसका पॉइंट है, इसे कोशिका का, इसे कोशिका का नियंत्रक भी कहते हैं दोस्त। क्या बोला जाता है, कोशिका का नियंत्रक भी कहते हैं, ठीक है। इसे कोशिका, कोशिका का मुखिया या, या केंद्रक भी कहते हैं। मुखिया या कोशिका का क्या बोला जाता है, प्रधान भी कहते हैं। क्या कहते हैं, प्रधान। ये कार्य क्या करता है दोस्तों, हम इसके बारे में हम कार्य की बात करते हैं। ये।
ये संपूर्ण ये संपूर्ण ये संपूर्ण कोशिका, ये संपूर्ण कोशिका पर नियंत्रण रखता है। संपूर्ण कोशिका पर क्या रखता है दोस्त? नियंत्रण रखता है। क्या रखता है? नियंत्रण रखता है, नियंत्रण रखता है। तो केंद्रक क्या होता है? तो केंद्रक है, केंद्रक को हम इस तरह समझते हैं कि कोशिका के अंदर जो भी कार्य होते हैं उन पर नियंत्रण, मतलब संपूर्ण कोशिका पर किसका नियंत्रण रहता है? तो संपूर्ण कोशिका पर केंद्रक का नियंत्रण रहता है। कोशिका को क्या काम करना है और क्या काम कोशिका पर करवाना है और कौन से अंग को क्या करना है, इसका जो जो डिपेंड होता है वो कोशिका के केंद्र पर ही डिपेंड होता है। तो हम देख रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या है? ये कोशिका के अंदर ये क्या है? ये केंद्रक झिल्ली है। केंद्रक की जो सबसे बाहरी जो परत होती है उसे हम केंद्रक झिल्ली कहते हैं दोस्त। और केंद्रक के अंदर एक तरल पदार्थ होता है, इसे हम केंद्रक द्रव कहते हैं। और केंद्रक के अंदर ही क्या है? केंद्रिका पाई जाती है। तो इसके जो उपनाम है दोस्त, वो उपनाम क्या है? कोशिका का प्रबंधक कहते हैं, ठीक है, कोशिका का नियंत्रक कहते हैं, ठीक है, कोशिका कोशिका का मुखिया भी कहा जाता है। इसका जो कार्य है वो क्या है? ये संपूर्ण कोशिका पर नियंत्रण। आगे चलते हैं, आगे हम ले लेते हैं, आगे देख लेते हैं आगे क्या है। तो हम देखते हैं कि कोशिका का जो केंद्रक होता है, कोशिका के केंद्र के अंदर एक जालिका होती है। कोशिका के केंद्रक के अंदर एक जालिका रहती दोस्त। तो केंद्र, कोशिका के केंद्रक के अंदर एक जालिका रहती है ऐसी, और इस जालिका को, इस जालिका को ये क्या रहती है? तो केंद्रक के अंदर, केंद्रक के, केंद्रक के अंदर धागे नुमा, धागे नुमा जालिका होती है। क्या होती है? धागे नुमा जालिका होती है। और इस जालिका को, इस जालिका को मेरे दोस्त क्रोमेटिका, क्रोमेटिका, क्रोमेटिका या क्रोमेटिन, क्रोमेटिन जालिका भी कहते हैं दोस्त। इस जालिका को केंद्रक के अंदर एक जालिका होती है और इस जालिका को क्रोमेटिका या क्रोमेटिन जालिका कहा जाता है। कहाँ पर रहती? ये कोशिका के केंद्रक के अंदर रहती। चलते हैं।
ठीक है, आगे लेते हैं हम। क्या होता है दोस्त, जब ये जालिका ऐसी, ये जालिका ऐसी होती है, मान लो ऐसी कोई जालिका ले लेते हैं अपन, ये जालिका क्या है, फिर वो धीरे धीरे ये जालिका ऐसी बन जाती है, ऐसी बन जाती है। जब इसकी, जब ये जालिका पणी परिपूर्ण हो जाती है, मतलब परिपक्व अवस्था में आती है, परिपक्व अवस्था में आती ऐसी हो जाती है, और होने के बाद ये जालिका के ऐसे ऐसे फींच फींच का निर्माण होता है, इनको बोला जाता है दोस्त, ये क्या होते हैं, इनको बोला जाता है गुणसूत्र। क्या बोला जाता है, इनको बोलेंगे हम गुणसूत्र। क्या बोलेंगे, गुणसूत्र। तो गुणसूत्र को क्रोमोसोम भी कहते हैं, क्रोमोसोम भी कहते हैं। क्या बोला जाता है, क्रोमोसोम कहते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन बनेगा कि गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं, क्रोमोसोम कहाँ पाए जाते हैं, तो क्रोमोसोम कोशिका के अंदर केंद्रक में पाए जाते हैं। गुणसूत्र किससे बने होते हैं, तो गुणसूत्र क्रोमेटिन जालिका के बने होते हैं। ठीक है, तो देखते हैं गुणसूत्र क्या है, गुणसूत्र। और गुणसूत्र के अंदर दोस्त, गुणसूत्र के अंदर ही क्या रहता है, डीएनए बनते हैं। क्या है, डीएनए। क्या है, डीएनए। डीएनए की अगर फुल फॉर्म की बात करें तो ये D deoxy deoxy nucleic deoxy nucleic अम्ल होता है। क्या होता है, डीऑक्सी न्यूक्लिक अम्ल होता है, डीऑक्सी न्यूक्लिक अम्ल होता है। इस डीएनए के अंदर ही क्या रहते हैं, जीन रहते हैं। इस डीएनए के अंदर ही क्या रहते हैं दोस्त, जीन रहते हैं। तो जीन क्या है, तो जीन को अनुवांशिकी, अनुवांशी, अनुवांशिक की इकाई कहते हैं। कि क्या है, इकाई। अनुवांशिकी, अनुवांशिक जो सबसे छोटी इकाई है वो दोस्त क्या है, वो जीन है। वो क्या है, जीन है। तो जो अनुवांशिक गुण होते हैं, जो अनुवांशिक क्वालिटी होती है, जो अनुवांशिक गुण होते हैं, वो कोशिका के अंदर ही पाए जाते हैं। और कोशिका के अंदर कहाँ पाए जाते हैं, तो केंद्रक में। क्या है, देखते हैं गुणसूत्र है। गुणसूत्र किसके बने होते हैं, डीएनए। और डीएनए किसके बने होते हैं, तो जो जीन के बने होते हैं। किसके बने होते हैं, ये जीन के बने होते हैं। चलते हैं आगे लेते हैं और आगे अपन और देखते हैं। देखो ऐसे ले लेते हैं अपन, मान लेते हैं ये क्या है, ये दोस्त डीएनए, ये क्या है, ये डीएनए है। ठीक है, और डीएनए के अंदर ये क्या है, जीन है। डीएनए के अंदर ये क्या है, डीएनए के अंदर ये क्या है, जीन है। और एक घेरा और बना देता हूँ, तो ये क्या है दोस्त, तो ये गुणसूत्र। ये क्या है, ये गुणसूत्र। ये क्या है, ये आपके गुणसूत्र। क्या है, तो यहाँ देख लेते हैं अपन। अगर बात करें यहाँ पर अनुवांशिक इकाई, अनुवांशिक की सबसे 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 छोटी इकाई, सबसे छोटी इकाई। तो अनुवांशिक की सबसे छोटी जो इकाई है वो क्या है? वो जीन है। वो क्या है? तो वो जीन है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। आगे है, आगे क्या है? अगर बात करें अनुवांशिकी, अनुवांशिकी पदार्थ, अनुवांशिक पदार्थ किसे बोलेंगे? तो अनुवांशिक जो पदार्थ होगा दोस्त वो क्या होगा आपका? डीएनए। क्या होगा? डीएनए। क्या होता है? डीएनए। तो हम ऐसे समझते हैं कि केंद्रक है, केंद्रक के अंदर क्या रहता है? तो केंद्रक के अंदर क्रोमेटिन, क्रोमेटिन जालिका होती है, क्रोमेटिन जालिका होती है। क्रोमेटिन जालिका से ही क्या बनते हैं? गुणसूत्र बनते हैं। और गुणसूत्र से ही क्या बनता है? डीएनए। और डीएनए के अंदर क्या होता है? जीन। ये एक क्या है? ये एक स्टेप बाय स्टेप है। केंद्रक है, क्या है दोस्त? केंद्रक है, केंद्रक के बाद क्या है? क्रोमेटिन जालिका है। क्रोमेटिक जालिका के अंदर क्या है? गुणसूत्र है। और गुणसूत्र के बाद क्या है? डीएनए है। और डीएनए के बाद क्या है? जीन है। डीएनए के बाद क्या है? चलो आगे बढ़ाते हैं क्लास को, आगे देखते हैं तो क्या है गुणसूत्र। थोड़ी सी बात कर लेते हैं गुणसूत्र, गुणसूत्र, गुणसूत्र। इनको क्रोमो, इनको क्रोमोसोम भी कहते हैं। तो क्या है? इनको क्रोमोसोम भी कहते हैं। तो क्या बोला जाता है? क्रोमोसोम। तो हम देख लेते हैं इनका जो आकार होता है, अगर आपसे पूछा जाए कि क्रोमोसोम का जो आकार है वो कैसा होता है, तो इनका जो आकार होता है वो बेलनाकार होता है दोस्त। कैसा होता है? बेलनाकार होता है। मानव में दूसरे पॉइंट की बात करते हैं तो मानव, मानव में, मानव में गुणसूत्रों की, गुणसूत्रों की जो संख्या होती है दोस्त, क्या होती है? जो संख्या होती है वो छियालीस होती है, फिफ्टी सिक्स होती है। ठीक है, अगर बात करें मानव में, मानव में, मानव में गुणसूत्रों, गुणसूत्रों के जोड़े, गुणसूत्रों का क्या है? जोड़े। एक जोड़ा दो से बनता है तो इसका हम आधा कर देंगे तो ये जोड़े के रूप में तेईस जोड़े होते हैं। कितने होते हैं दोस्त? ये तेईस जोड़े होते हैं। तो आपको एक बात ये यहाँ पर ध्यान रखनी है, एक आपको यहाँ पर भी क्या है ध्यान रखना है, और एक आपको यहाँ पर भी क्या है ध्यान रखना है। क्या होता है?
जो स्त्री होती है, स्त्री या हम उसको बोल सकते हैं मादा, इसमें क्या होता है, समान गुण सूत्र रहते हैं। क्या रहते हैं? समान गुण सूत्र रहते हैं दोस्त। समान क्या रहते हैं? गुण सूत्र। मतलब इसमें दोनों ही क्या रहेंगे? एक्स एक्स रहे। लेकिन अगर बात करें, अगर हम बात करें पुरुष या नर, इसमें क्या है, इसमें बाईस जोड़े, जो बाईस जोड़े होते हैं वो क्या रहते हैं दोस्त, वो समान होते हैं, लेकिन तेईसवां जोड़ा है वो भिन्न होता है। तो तेईसवां जोड़ा है वो क्या है दोस्त, वो भिन्न रहता है। वो क्या रहता है, बाईस समान होते हैं, लेकिन जो तेईसवां है, लेकिन जो तेईसवां जोड़ा है, तेईसवां जो तेईसवां जो जोड़ा है वो क्या है, असमान रहता है। क्या रहता है? असमान रहता है, असमान रहता है। वो कौन सा रहता है? वो एक्स वाई रहता है। आपको ये बात भी ध्यान रखनी है। तो गुणसूत्र का जो आकार होता है वो बेलनाकार होता है। ये बात हमारी क्या है, क्लियर हुई है। इसके बाद मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो छियालीस होती है। मानव में गुणसूत्रों के जोड़े कितने होते हैं? तो तेईस होते हैं। स्त्री या मादा में समान गुणसूत्र होते हैं, मतलब एक्स एक्स रहते हैं। पुरुष या नर, नर में जो बाईस जोड़े होंगे वो आपके समान होंगे। जो तेईसवां जोड़ा होगा वो जोड़ा क्या होगा, असमान, उसमें क्या होते हैं, एक्स वाई रहते हैं। क्या रहते हैं? एक्स वाई रहते हैं। आपको यहाँ तक किसी भी पॉइंट में प्रॉब्लम नहीं आई होगी, आपको आगे भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपको सिस्टमेटिक से ही सेट किया है सब, ठीक है। तो हम क्लास को आगे लेते हैं और क्लास को आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करनी, इससे क्या है कि मुझे भी अच्छा लगता है और मेरा भी और क्या है, और अच्छा पढ़ाने का मन। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्या करनी है, शेयर करनी है, और आपकी क्या राय है वो आपको कमेंट में बताने। तो आगे लेते हैं क्लास को और देखते हैं। तो यहाँ पर हम कर लेते हैं गुणसूत्र क्या है, गुणसूत्र। तो गुणसूत्र यहाँ पर हम थोड़ा सा लिख लेते हैं, मानव, मानव में गुणसूत्र क्या है, मानव में गुणसूत्र की हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्त हम नर को ले लेते हैं और यहाँ पर हम मादा को ले लेते हैं, ठीक है। नर में हमने देखा है कि यहाँ पर इसमें एक्स वाई रहता है, क्या रहता है इसमें, एक्स वाई है। इसमें क्या है, इसमें एक्स वाई, इसमें क्या है, इसमें एक्स वाई, एक्स और क्या है वाई।
और अगर मादा की बात करते हैं, इसमें दोस्त क्या है, इसमें एक्स है, इसमें क्या है, इसमें एक्स है। तो लेते हैं, जब इनमें क्रिया होती है, मानो इसका एक्स है और इसका भी एक्स है, इसका भी क्या है, एक्स है, तो यहाँ पर जो संतान उत्पन्न होएगी वो क्या है, दोनों समान। ये क्या है, ये दोनों समान है, ये दोनों क्या है, समान है। जब ये दोनों समान हैं तो यहाँ पर पुत्री का जन्म होगा, का जन्म होगा तो यहाँ पर पुत्री का जन्म होगा। अगर यहाँ पर इसका हम ले लेते हैं, इसका एक्स है, इसका बाय ले लेते हैं, यहाँ पर इसका बाय है और दोस्त इसका क्या है, इसका एक्स। तो यहाँ पर जो संतान उत्पन्न होगी, यहाँ पर जो संतान उत्पन्न होगी वो क्या होगा दोस्त, ये पुत्र, किसका जन्म होगा, पुत्र। तो पुत्र और पुत्री का जो निर्धारण किया जाता है वो नर के ही गुणसूत्रों पर निर्भर रहता है। किस पर? तो नर के गुणसूत्रों पर ही क्या रहता है, निर्भर रहता है। तो नर में ही वाई गुणसूत्र पाया जाता है, नर में ही क्या है, वाई गुणसूत्र पाया जाता है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ पर लिख सकते हैं लिंग निर्धारण या भ्रूण, या क्या है, या भ्रूण का निर्धारण, निर्धारण नर, नर गुणसूत्र पर निर्भर करता है, निर्भर करता है, निर्भर करता है दोस्त, निर्भर करता है, निर्भर करता है। मतलब जो एक्स वाला पोर्शन है वो आपको पुत्री का प्रतीक है और वाई वाला है वो आपके पुत्र। आपके ये डाउट भी क्या है, क्लियर हो गए होंगे अच्छी तरह से। हम क्लास को आगे, तो हमने कोशिका के केंद्रक के बारे में बातचीत की है और हम आगे देखते हैं। अगला जो अंग होगा वो होगा आपका अंतः, अंतः प्रद्रव्य जालिका, जालिका, अंतः प्रद्रव्य जालिका है। अंतः प्रद्रव्य क्या है, जालिका। इसे शॉर्ट में ई आर भी कहा जाता है। ये दो प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती? दो प्रकार की होती है। दो प्रकार की कौन कौन सी होती है? एक तो होती है चिकनी, कौन सी होती है? एक तो होती है चिकनी, चिकनी अंतः प्राद्रव्य जालिका, ठीक है। ये क्या करती है? ये वसा, ये वसा का क्या करती है दोस्त? ये वसा का संश्लेषण करती है। ये वसा क्या करती है? ये वसा का संश्लेषण। एक होती है खुरदरी, एक होती है खुरदरी, खुरदरी अंतः प्राद्रव्य जालिका, अंतः प्रद्रव्य जालिका। तो ये क्या है? तो ये दोस्त, ये राइबोसोम, राइबोसोम का संश्लेषण करता है। मतलब इसके पास में खुरदरी होती है। मान लो ये अंतःप्रद्रव्य क्या है? ये जालिका है। क्या है? जालिका है। इसी जालिका पर क्या है? राइबोसोम रहते हैं। इसी जालिका पर क्या रहते हैं? इसी जालिका पर ही राइबोसोम रहते हैं। क्या रहते हैं? इसी जालिका पर राइबोसोम। तो हम लिख सकते हैं जो सफेद कलर की है ये, ये हमारी क्या है? ये हमारी अंतः प्रद्रव्य जालिका। अंतः प्रद्रव्य क्या है? जालिका है, ठीक है। और यहाँ पर ये वाला है, इसको क्या बोल देंगे दोस्त? ये हमारा क्या है? ये हमारा राइबोसोम। ये क्या है? हमारा राइबोसोम, ठीक है। अगर इसकी बात करें, इसके उपनाम हैं, इससे क्या है? जब कोशिका, जब कोशिका फिनिश हो जाती है तो कोशिका में एक तंत्र दिखाई देता है। कोशिका में क्या एक तंत्र दिखाई देता है, और जो तंत्र दिखाई देता है, कंकाल दिखाई देता है, और वो जो कंकाल होता है दोस्त, वो अंतः प्रद्रव्य जालिका का ही होता है। तो हम यहाँ पर लिखते हैं, लिख, लिख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है, इसे कोशिका का, कोशिका का कंकाल भी कहते हैं। इसे कोशिका क्या बोला जाता है? इसे कोशिका का कंकाल भी कहते हैं। दूसरा क्या है, इसे हम कोशिका, ये जाल के रूप में रहती पूरी कोशिका में, इसे कोशिका का क्या कह सकते हैं? कोशिका का जाल भी कह सकते हैं। क्या बोला जा सकता है? कोशिका का जाल। अगर तीसरे पॉइंट की बात करें तो हम क्या बोलेंगे? कोशिका की, कोशिका की धागेनुमा, धागेनुमा संरचना भी कहा जाता है। क्या बोला जाता है? धागेनुमा संरचना भी कहते हैं। तो कोशिका के अंदर जो कंकाल होता है वो अंतः प्रद्रव्य जालिका का ही होता है, इसलिए इसे कोशिका का कंकाल, कोशिका का जाल भी कहा जाता है और इसे कोशिका की धागेनुमा संरचना भी कहते हैं।
हम कोशिका का अगला अंग लेते हैं। बहुत शानदार तरीके से और एक एक बात आपको यहाँ पर क्लियर हो रही है। वीडियो को पूरा जरूर आपको देखना, आपको पूरी कोशिका सिस्टमेटिक से समझ आ जाएगी। ये कोशिका का सेकंड भाग, फर्स्ट भाग आप प्ले लिस्ट में जाकर वहां पर देख सकते हो। और इसलिए मैंने कोशिका के जो एमसीक्यू है सुपर सो, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर कुछ नहीं है, वो मैंने आपको करा दिए। जिसने नहीं देखे हैं वो डीजे सर कोचिंग क्लास के चैनल पर जाकर वहां पर प्ले लिस्ट पर जाकर वहां से आप सुपर सो एमसीक्यू देख सकते हैं और उनको आप लिख भी सकते हैं। तो आपकी जो कोशिका है उसकी एक रामबाण क्या है, क्लास है कंप्लीट। कोशिका से हर एग्जाम में दो से या तीन क्वेश्चन प्रश्न आते हैं, तो आप आराम से सोल्व कर सकते हैं। आगे देखते हैं, अगला ले लेते हैं। अगला जो हमारा अंग है वो है आपका सेंट्रोसोम। वो कौन सा है? वो है आपका सेंट्रोसोम। कौन सा है? वो है आपका सेंट्रोसोम। कौन सा है? सेंट्रोसोम। कौन सा है? तो वो आपका है सेंट्रोसोम। वो आपका है सेंट्रोसोम। कौन सा है? सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम के हम उपनाम की बात कर लेते हैं। उपनाम, इसका जो उपनाम है वो है पहले है, इसको हम तारक काया भी कहते हैं। इसको हम क्या बोला जाता है? इसको हम तारक काया भी कहते हैं। क्या बोला जाता है? इसको तारक काया भी कहते हैं। दूसरा इसका जो पॉइंट है, इसे कोशिका का, इसे कोशिका का विभाजन केंद्र, इसे कोशिका का विभाजन केंद्र भी कहते हैं, इसे कोशिका का विभाजन केंद्र भी कहते हैं। तीसरा इसका है ये कोशिका समसूत्री सम समसूत्री समसूत्री कोशिका समसूत्री कोशिका विभाजन का विभाजन का इसको ध्रुव भी कहते हैं। समसूत्री कोशिका विभाजन क्या बोला जाता है? इसको ध्रुव भी कहते हैं। क्या बोला जाता है दोस्त? ध्रुव भी कहते हैं। तो आप यहाँ से आपको समझ में आ गया होगा कि जो सेंट्रोसोम होता है उसकी जो काया होती है, उसकी जो आकृति होती है वो एक स्टार जैसी, मतलब एक तारे जैसी होती है। और ये कोशिका का जब विभाजन होता है, मतलब एक कोशिका से जब दूसरी कोशिका बनती है तो इसमें इसका क्या रहता है, योगदान रहता है कि कोशिका को कब विभाजित होना है। तो यहाँ पर इसके कार्य भी कंप्लीट हो जाते हैं। इसकी जो काया है वो तारक काया है दोस्त। कोशिका का जो विभाजन केंद्र है और समसूत्री कोशिका विभाजन का इसको ध्रुव भी कहते हैं। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। आगे हम लेते हैं।
आगे हम लेते हैं तो अगला है आपका है माइट्रो माइट्रोकॉन्ड्रिया। ये बहुत ही क्या है दोस्त, इंपॉर्टेंट है। जब हमने एमसीक्यू लगाए थे तो इसके क्वेश्चन बहुत सारे थे, इसमें इस अंग से एक ना एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलता है। ये बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो माइटोकॉन्ड्रिया, तो ये क्या है, यही तो है। ये क्या है, इसके हम उपनाम की बात कर लेते हैं दोस्त, क्या कर लेते हैं, उपनाम की बात कर लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना इसको। इसका जो, इसको सूत्र कणिका भी कहते हैं, इसको हम को सूत्र कणिका भी कहा जाता है, को सूत्र कणिका भी कहते हैं। इसको कोशिका का, इसको कोशिका का शोषण अंग भी कहते हैं, शोषण अंग भी कहते हैं। इसे कोशिका का क्या बोला जाता है, शोषण अंग भी कहते हैं। तीसरा है, इसे कोशिका का, इसे कोशिका, कोशिका का इंजन भी कहते हैं, इसे कोशिका का इंजन भी कहते हैं, इसे कोशिका का इंजन भी कहते हैं। चौथा है इसका, इसे कोशिका का, कोशिका का ऊर्जा गृह भी कहते हैं। पांचवा इसका है, पांचवा इसका है, इसे, इसे कोशिका, कोशिका का शक्ति गृह भी कहते हैं। क्या बोला जाता है, शक्ति गृह भी कहते हैं। छठा इसका है, इसको कोशिका को कोशिका का बिजली गृह, इसे कोशिका का बिजली गृह भी कहते हैं। तो ये इसके उपनाम है और पूरे नाम क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट। देखते हैं, इसको सूत्र कणिका भी कहते हैं, इसको सूत्र कणिका भी कहते हैं, तो इसको सूत्र कणिका भी कहा जाता है। इसे कोशिका का शोषण अंग कहते हैं। जैसे हम, हमारा जो शोषण अंग है, मतलब हमारा जो शोषण अंग है वो क्या है, वो है फेफड़ा। वो क्या है दोस्त, वो फेफड़ा। ठीक है, हम शोषण की जो क्रिया करते हैं वो हम फेफड़ों से करते हैं, लेकिन कोशिका जो शोषण करती है वो माइटोकॉन्ड्रिया से करती है। ठीक है, इसके बाद इसे कोशिका का इंजन भी कहते हैं, इसे कोशिका का ऊर्जा गृह भी कहते हैं। कोशिका को जो ऊर्जा मिलती है, मतलब कोशिका के अंदर क्या जाता है, ग्लूकोज, और ग्लूकोज का क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। जब ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है तब क्या है, कोशिकाओं को ऊर्जा मिलती है और कोशिका सेल के अंदर कार्य करती है। तो इसे कोशिका का ऊर्जा गृह भी कहते हैं, इसे कोशिका का शक्ति गृह भी कहते हैं और इसे कोशिका का बिजली गृह भी कहा जाता है। तो ये क्या है, आपकी माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में एक सामान्य क्या थी, जानकारी थी। ये आपके एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे क्या है, इंपॉर्टेंट है, एक शॉर्ट तरीका है। तो हम इसके बारे में और देख लेते हैं थोड़ा, क्या है, कोशिका के अंदर, कोशिका के, कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर माइट्रो, माइटोकॉन्ड्रिया में, में, में glucose, glucose, glucose C six H twelve O six का फॉर्मूला का ऑक्सीकरण होता है। का क्या होता है? का ऑक्सीकरण होता है दोस्त। क्या होता है? ऑक्सीकरण होता है। तो जो हम कार्बोहाइड्रेट खाते हैं, मतलब हम भोजन के रूप में क्या ग्रहण करते हैं, तो दोस्त हम भोजन के रूप में क्या ग्रहण करते हैं, हम कार्बोहाइड्रेट ग्रहण करते हैं। क्या ग्रहण करते हैं? तो हम कार्बोहाइड्रेट ग्रहण करते हैं। हम कार्बोहाइड्रेट ग्रहण करते हैं। इसका क्या है? इसका हमारी बॉडी के अंदर, इसका हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है दोस्त, तो इसका बॉडी के अंदर पाचन होता है। और पाचन होने पर क्या है, पाचन होने पर ग्लूकोज बनता है। क्या बनता है? पाचन के अन-, पाचन के बाद ग्लूकोज बनता है। इसका फॉर्मूला भी क्या है, बहुत इम्पोर्टेंट। तो इस ग्लूकोज का जो ऑक्सीकरण होता है वो आपकी माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। वो आपकी किसमें होता है? वो आपकी माइटोकॉन्ड्रिया में ही होता है। ठीक है। इसके बाद, इसके बाद जो माइटोकॉन्ड्रिया में जो ऊर्जा मिलती है, तो माइट्रो, माइटोकॉन्ड्रिया में ऊर्जा होती है, उसे एटीपी में, एटीपी, एटीपी में मापन किया जाता है, मापन किया जाता है। मतलब कोशिका के अंदर जो ऊर्जा उत्पन्न होती है, मतलब किसी जब ग्लूकोज का पाचन होता है तो उसमें क्या है, ऊर्जा प्राप्त होती है। तो जो ऊर्जा जो प्राप्त होती है उसी ऊर्जा को किसमें मापा जाता है, तो एटीपी में मापा जाता है। इसके बाद आगे लेते हैं, इसके बाद एटीपी को, इसके बाद क्या है, एटीपी, एटीपी को कोशिका, कोशिका की, कोशिका की ऊर्जा मुद्रा भी कहते हैं। यह हमारे एमसीक्यू में भी एटीपी को कोशिका की ऊर्जा मुद्रा भी कहा जाता है। अगला अंग की हम बात कर लेते हैं। अगला जो अंग है, अगला जो अंग है वो आपका है गोल्जी काया। क्या है वो आपका है गोल्जी काया क्या है आपका? गोल्जी काया। तो इसका एक उपनाम आपको ध्यान रखना है। तो इसका ये जो उपनाम है इसे क्या कहा जाता है? तो इसे मेरे दोस्त, इसे कोशिका का, इसे कोशिका का परिवहन, इसे कोशिका का क्या बोला जाता है? परिवहन भी कहते हैं। इसे कोशिका का, इसे कोशिका का यातायात, इसे कोशिका का यातायात परिवहन प्रबंधक भी कहते हैं, परिवहन प्रबंधक, और इसे कोशिका का यातायात प्रबंधक भी कहते हैं, यातायात प्रबंधक भी कहते हैं। तो जो हमारा गोल्जी उपकरण होता है, जो कोशिका के अंदर जो पोषक पदार्थ होते हैं उनके परिवहन और उनके यातायात का जो ये क्या करता है, प्रबंधक करता है, किसको कहाँ पर जाना है और कहाँ से कहाँ पर आना है। तो ये गोल्जी कार्य, कार्य के गोल्जी कार्य क्या है ये दोस्त कार्य है। तो इसे कोशिका का, इसे कोशिका का, इसे, इसे कोशिका का क्या बोला जाता है? परिवहन प्रबंधक, और इसे ही कोशिका का क्या बोला जाता है? यातायात प्रबंधक भी कहा जाता है, यातायात प्रबंधक भी कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों हमारी क्या है, क्लास फिनिश होती है और यहाँ पर आपकी कोशिका कंप्लीट हो चुकी है। ठीक है, तो जो हमारी कोशिका की जो थर्ड क्लास होगी उसमें आपको और भी कोशिका के विभाजन के बारे में बताया जाएगा, कोशिका का विभाजन। तो हमारी जो क्लास होगी वो होगी कोशिका विभाजन पर। किस वो होगी? तो वो होगी हमारी कोशिका विभाजन पर, और होगी कोशिका विभाजन पर। ये क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, ये क्लास आपके लिए क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो तीसरी जो क्लास होगी वो कोशिका विभाजन पर ही होगी। तो आप इस क्लास को देखना ना भूलें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है, कमेंट करना है और लाइक करना है। तो मैं आपसे अलविदा अलविदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।